गुरुग्राम की हर खबर अपने मोबाइल पर पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए गुरुग्राम न्यूज चैनल को। लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
नमस्कार, स्वागत है आपका gurugram news में, जहां हम दिखाते हैं खबरें सिर्फ आपके शहर की। आज के इस युग को टेक्नोलॉजी का युग कहा जाता है और इस टेक्नोलॉजी के युग में इसी तकनीक के सहारे हजारों लोगों से धोखाधड़ी की जा रही है। इन्हीं धोखाधड़ी को रोकने के लिए हरियाणा की सीएम फ्लाइंग स्क्वाड ने गुरुग्राम में बीती रात दो फर्जी कॉल सेंटर का भंडाफोड़ किया है। दरअसल सीएम फ्लाइंग स्क्वाड के डीएसपी इंद्रजीत यादव को सूचना मिली थी कि गुरुग्राम के sector 35 इलाके में एक बिल्डिंग में दो अवैध और फर्जी कॉल सेंटर चलाए जा रहे हैं। जब यहां पर रेड की गई तो यहां पर पुलिस को कम से कम 60 से 70 लोग काम करते हुए नजर आए। जब पुलिस ने इनसे इनके कागजात मांगे तो ये किसी भी प्रकार का वैलिड डॉक्यूमेंट दिखाने में नाकामयाब रहे, जिसके बाद पुलिस ने इनके पास से कई लैपटॉप, कंप्यूटर्स, सीपीयू, यहां तक कि लगभग 6.5 लाख रुपए इनसे बरामद किए हैं। पुलिस ने गुरुग्राम के sector 35 इलाके में प्लॉट नंबर 4 की इसी इमारत से दो फर्जी कॉल सेंटर, जो कि पांचवें फ्लोर पर, एक ही फ्लोर पर ये दोनों कॉल सेंटर अलग अलग हिस्सों में चलाए जा रहे थे। पुलिस ने एक कॉल सेंटर से दो लोगों को गिरफ्तार किया है, जबकि दूसरे कॉल सेंटर से भी दो ही लोगों को गिरफ्तार किया गया है। जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक ये लोग यूएसए बेस्ड थे और यूएसए के लोगों को कॉल करके ये लोग ठगा करते थे। उनको इंटरनेट पर पॉपअप के माध्यम से ये लोग अपना शिकार बनाया करते थे। इतना ही नहीं, इनमें से एक फर्जी कॉल सेंटर जिसका नाम यूनोलो टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड है, वो 2016 में भी इस तरह के काम करने के चलते पकड़ा गया था और दिल्ली में उस समय ये कॉल सेंटर चलाया जा रहा था। उसके बाद जब वहां पर इनका भंडाफोड़ हो गया तो ये गुरुग्राम शिफ्ट हो गए और यहां से अब तक ये सैकड़ों लोगों को करोड़ों रुपए का चूना लगा चुके हैं। दरअसल 6 नवंबर की बीती रात हरियाणा सीएम फ्लाइंग स्क्वाड के dsp indrajeet यादव को सूचना मिली थी और रात में ही ये रेड यहां पर कर दी गई, जिसके बाद पूरी रात ये रेड चली है। हमारे विशेष संवाददाता योगेश कुमार इस मौके पर पहुंचे और आप लोगों के लिए एक्सक्लूसिव ये खबर लेकर आए हैं, जहां से सीएम फ्लाइंग स्क्वाड ने दो फर्जी कॉल सेंटर का भंडाफोड़ किया है। गुरुग्राम के बादशाहपुर इलाके में इन लोगों के खिलाफ आईपीसी IT act और जो आईपीसी 420 है उसके तहत केस दर्ज करके 4 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है।
यहाँ गुड़गांव जो 35 सेक्टर के अंदर रेड की गई थी, इसमें 2 कॉल सेंटर मिले हैं जिनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करा दी है।
सर, किस बेस थे, किस तरह का काम कर रहे हैं?
ये यूएस बेस थे और ये पोपो वगैरह डाल के फ्रॉड कर रहे थे।
2 दिन पहले हमने आपको एक वीडियो डालकर सचेत किया था, जिसमें गुरुग्राम पुलिस ने आप लोगों से अपील की है कि किसी भी अननोन लिंक पर क्लिक ना करें, क्योंकि वो आपको ठगने का एक जरिया हो सकता है। इसीलिए ये कॉल सेंटर वाले भी लोगों को ठग पाते हैं, क्योंकि इनके द्वारा दिए गए वायरस के लिंक के द्वारा ये लोग लोगों तक पहुंच बनाते हैं और फिर उनको अपने फर्जीवाड़े का शिकार बना लेते हैं। आपको हमारी खबर कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही साथ आप इस खबर को शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सही जानकारी सही समय पर पहुंच पाए। नमस्कार।